अस्सलाम वालेकुम, Kisy hain aap sab log? Umeed hai sab khairiyat se honge. WELCOME to ZAIKA MAZEDAAR. तो भाई अब गर्मियाँ शुरू हो रही हैं और मार्केट में बहुत अच्छी अच्छी कच्ची केरियाँ, कच्चे आम आए हुए हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना इसका aam panna बनाया जाए। गर्मियों में बहुत फ़ायदेमंद भी होता है। और जो तरीका मैं आपको बताऊंगी, आप इसको आराम से एक से दो महीने जो है फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हैं और जब दिल चाहे आप ये मज़ेदार सा रिफ़्रेशिंग सा aam panna घर पे बना के पी सकते हैं। तो video एंड तक ज़रूर देखिएगा, पसंद आए तो उसको like ज़रूर कीजिएगा, share ज़रूर कीजिएगा और चैनल को Subscribe कर दीजिएगा और नीचे जो छोटा सा bell icon है उसे ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे आने वाली सभी नई वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। यहाँ मैंने ये तीन कच्चे आम ले लिए हैं। वज़न में मैं आपको बताऊँ तो ये तीनों आम जो है ना तकरीबन 650 ग्राम्स के करीब हैं। इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और अब इसके ऊपर की जो ऊपर का ये डंडी होती है ना, इसको हम कट कर देंगे। इसमें से एक चेप भी निकलता है, वो से फ्लेवर ख़राब हो जाएगा आम पन्ने का। वो निकाल के मैं इन आमों को पहले छील लूँगी। बहुत सी रेसिपीज़ में वो पूरे आम के साथ भी बनाते हैं, लेकिन क्योंकि इसको हम इंस्टेंटली बना रहे हैं, प्रेशर कुक नहीं कर रहे हैं, तो हम छिलका उतार देंगे तो जल्दी बनेगा और छिलके की वजह से जो अखलाहट आती है ना आम पन्ने में, वो नहीं आएगी। तो ये मैंने तीनों आमों को छील लिया है। तो अब इसको हम कट कर लेंगे। इसका जो गूदा है वो अलग कर लेंगे। गुठली भी हम यूज़ करेंगे पकाने में, तो गुठली पे से जितना भी आप निकाल सकते हैं गूदा इसका निकाल लीजिए और बाकी जो है अब इसकी हम कुकिंग स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले कढ़ाई के अंदर जो ये हमने आम अभी छील के काट के रखे हैं वो डाल दिए मैंने। और अब इसके अंदर मैं डालूँगी सौंफ। सौंफ वैसे भी ठंडी होती है, फ़ायदेमंद होती है पेट के लिए भी और फ्लेवर भी अच्छा हो जाता है। तो दो टीस्पून के करीब मैंने इसमें सौंफ डाल दिया है। साथ में इसमें डाल रही हूँ मैं ज़ीरा पाउडर। ये मैंने तकरीबन तीन टीस्पून के करीब ज़ीरा पाउडर डाला है। एक इंच के करीब मैंने अदरक का टुकड़ा लिया था, उसको मैंने पीसेस में कट कर लिया है। आधा चम्मच इसमें काली मिर्च डाल दिया, आप चाहें तो काली मिर्च का पाउडर यूज़ कर लीजिए। और काला नमक इसमें डालेंगे फ्लेवर अच्छा बनाने के लिए आम पन्ने का, तो दो टीस्पून के करीब मैंने इसमें डाला है। शक्कर डाली है मैंने इसके अंदर 400 ग्राम्स और साथ में मैंने इसमें दो कप के करीब ही पानी डाला है। दो कप शक्कर है, दो कप पानी डाला है। जितना शक्कर उतनी ही पानी यूज़ करेंगे, क्योंकि इस पानी के अंदर जो है आम पक भी जाएंगे, शक्कर भी मेल्ट हो जाएगी और शक्कर की जो ना चाशनी भी बन जाएगी। अलग से चाशनी बनाने की ज़रूरत नहीं होगी इसमें। तो शक्कर जो है ना थोड़ी ज़्यादा डालेंगे, क्योंकि हम पानी में जब इसको aam panna बनाएंगे तो शक्कर बैलेंस हो जाएगी। और शक्कर जो है ना आम पन्ने में इस टाइम जो है ना प्रिजर्वेटिव का भी काम करता है। इससे जो जो मिक्सचर बन के तैयार होगा ना, वो फ्रिज में रखने के बाद भी आप इसको डेढ़ से दो महीना यूज़ कर सकते हैं, वो ख़राब नहीं होगा बिल्कुल भी। तो सारी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया। इसको अब ढक के पकाऊंगी मैं 10 से 15 मिनट। और ये 10 मिनट बाद देखिए मैं ये चेक कर रही हूँ इसको, और ये मुझे हल्का सा अभी भी थोड़ा सा कर्रा फील हो रहा है कि अभी इसमें 5 मिनट की पकाई इसमें और ज़रूरत है। तो मैंने फ्लेम को लो कर दिया है इस पॉइंट पे और इसको मज़ीद 5 मिनट के लिए मैं और कुक कर लूँगी।
तो टोटल पंद्रह मिनट हो चुके हैं आम को, मसालों को अच्छे से उबलते हुए। और ये देखिए आम बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। इसको मैं स्पून की हेल्प से, चम्मच की हेल्प से दबा रही हूँ ना, ये बिल्कुल मैश हो रहे हैं, मशी हो चुके हैं आप। तो अब जो है गैस को बंद कर दिया मैंने और अब इस मिक्सचर को है ना पूरा ठंडा कर लेंगे। ये देखिए मिक्सचर जो है ना पूरा ठंडा हो चुका है, रूम टेम्परेचर पे आ गया है। तो एक ग्राइंडिंग जार ले लेंगे, उसके अंदर हमें इसको पीसना है। तो ये जितना भी आम के पीसेस हैं और जितना भी ये लिक्विड है वो सब मैं ग्राइंडिंग जार में डाल दूँगी। और जो ये हमारे पास गुठलियाँ बचती हैं आम की, इसको छुरी की मदद से जो है ना आप इसको जो है इसको स्क्रेप कर लीजिए। इसको जितना भी गूदा लगा हुआ है ना वो आप जो है मिक्सी में डाल दीजिए इसको खुरच के इस तरीके से। और बाद में जो है गुठलियाँ चूसने का तो अलग से मज़ा होता ही है, बहुत ही डिलीशियस सी गुठलियाँ बन जाती हैं। इसको जो है ज़ीरे का और काले नमक वगैरह का जो टेस्ट आता है ना, गुठलियाँ बहुत ही मज़ेदार लगती हैं चूसने में भी। तो ये सारा मिक्सर मैंने डाल लिया है, इसको मैंने अच्छे से पीस लिया है। और ये मिक्सर पीसने के बाद इसको हमें छानना है। छानने से क्या होगा ना कि आम में कोई भी रेशा वगैरह जो होता है ना वो निकल जाएगा और कोई भी मसाला जो है अगर कोई बारीक अच्छे से पिसा नहीं है ना तो वो भी निकल जाएगा। तो एक स्मूथ सा मिक्सचर हमारे पास बचेगा। तो इसको मैंने छन्नी से पूरा छान लिया है। अब ये जो मिक्सचर है इसको आप एक ग्लास की बॉटल में, ग्लास जार के अंदर इसको रखिए। बिल्कुल साफ़ धुला हुआ सूखा हुआ होना चाहिए जार, गीला ना हो बिल्कुल भी अंदर से। और ये सारा मिक्सचर जो है ना इसको आप फ्रिज के अंदर कम से कम डेढ़ से दो महीना इसको आराम से स्टोर कर सकते हैं। तो आप लंबे टाइम तक ये मज़ेदार सा जो है ड्रिंक यूज़ इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे ये जो है ना ये लू वगैरह से ही बचाता है, क्योंकि अब आगे जो मौसम आने वाला है वो लू का मौसम आएगा, तो उसमें जो है आप ये दिन में एक गिलास पी लीजिए तो ये आपकी जिस्म को बहुत ठंडक देगा। तो आम पन्ने का कॉन्सेंट्रेट बन के तैयार हो चुका है। अब इसका जो है ना aam panna बना लेते हैं, इसका शरबत बना लेते हैं। तो आपने सिंपली एक गिलास के हिसाब से इसमें तकरीबन दो से ढाई टेबल स्पून या जितना भी आपको उसका फ्लेवर पसंद है उस हिसाब से आप इसको ग्लास में डाल लीजिए। रिफ़्रेशिंग फ्लेवर बनाने के लिए इसमें थोड़े से पुदीने के पत्ते, तकरीबन आठ से दस आप पुदीने के पत्ते ले लें, अच्छे से वॉश कर लें और इसको हाथों से ही ऐसे तोड़ के या फिर आप छुरी से काट के इसके अंदर आम के ऊपर डाल लीजिए। और इसके बाद इसके अंदर आप डाल दीजिए ठंडा पानी, क्योंकि आम पन्ने के अंदर सारे फ्लेवर्स हैं, सौंफ का, नमक, शक्कर और ज़ीरा, तो अलग से कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है। और इसके बाद किसी भी स्पून या फोक की हेल्प से आप इस मिक्सचर को पहले अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और मिक्स होने के बाद ये ड्रिंक वैसे बनके तैयार है, लेकिन मज़ा तो तभी आता ना जब किसी भी ड्रिंक के अंदर बर्फ़ पड़ा हो, तो इसमें जो है ना बर्फ़ डाल लीजिए। और ये हमारा बहुत ही डिलीशियस सा aam panna बनके तैयार हो चुका है। बहुत ही मज़ेदार बना है, आप इसको ट्राई ज़रूर कीजिए। मुझे उम्मीद है आपको ज़रूर पसंद आएगा। पसंद आए तो आप इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा वीडियो को, और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।